ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति।
मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं, उसी विशेष श्रृंखला में आज बात करते हैं सेब के औषधीय प्रयोगों की। An apple a day keeps doctor away English की एक प्रसिद्ध कहावत है। सेब में लगभग हर तरह के पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं। यह औषधीय गुणों से परिपूर्ण फल है। भोजन के पश्चात नित्य सेब खाने से दांत और मसूड़े ठीक हो जाते हैं। भूखे पेट सेब खाकर ऊपर से दूध पिया जाए तो 2 माह में ही त्वचा का रंग निखर जाता है। मानसिक तनाव, चर्म रोग, गठिया, संधिवात, श्वास प्रणाली के रोगों में नियमित सेब खाने से लाभ होता है। सेब का रस हृदय को शक्ति प्रदान करता है व नेत्र दृष्टि को तीव्र करता है। सेब के नियमित सेवन से रक्त की विषाक्तता दूर होती है। सेब गर्मी और खुश्की को दूर करता है। सेब अत्यंत शक्तिवर्धक होता है और यौन दुर्बलताओं को दूर करता है। सेब का रस गुर्दे को शुद्ध करके गुर्दे का दर्द दूर करता है। सेब का रस पीते रहने से पथरी का विकास रुक जाता है तथा बनी हुई पथरी घिसकर मूत्र के साथ बाहर निकल जाती है। जिन्हें शराब की लत लग गई हो उनको बार बार सेब का रस पिलाने से शराब की लत छूट जाती है। खट्टे सेब का रस मस्सों पर लगाने से मस्से जड़ से गिर जाते हैं। चेहरे की तैलीय त्वचा सेब का गूदा मलने से ठीक हो जाती है। सेब यकृत रोगों में लाभदायक है। इसके नियमित सेवन से यकृत ठीक होता है। जिन्हें बहुमूत्रता का रोग हो उन्हें सेब का नियमित प्रयोग करना चाहिए। टाइफाइड बुखार में सेब का रस पीना अत्यंत लाभदायक है। मलेरिया बुखार में भी सेब लाभ करता है। खट्टे सेब के रस में आटा गूंथ कर रोटी बनाकर खाने से भूख न लगने की समस्या खत्म हो जाती है। रात को सोते समय 2 सेब नित्य 1 सप्ताह तक खाने से पेट के कीड़े नष्ट होकर मल के साथ निकल जाते हैं। कब्ज की समस्या रहती हो तो छिलके सहित सेब का सेवन करना चाहिए। जिन्हें दस्त आते हों उन्हें छिलका उतारकर सेब खाना चाहिए। नित्य सेब का रस लेने से आंतों के घाव ठीक हो जाते हैं। सेब का रस पाचक अंगों पर एक पतली परत चढ़ा देता है जिससे वे संक्रमित नहीं होते। सेब का रस नियमित पीने से खूनी दस्त ठीक हो जाते हैं। पुराने दस्तों में सेब का रस बहुत लाभ करता है। सेब के मुरब्बे के नियमित इस्तेमाल से अनिद्रा रोग ठीक हो जाता है। उच्च रक्तचाप में नियमित सेब खाने से रक्तचाप सामान्य हो जाता है। जिन्हें बहुत प्यास लगती हो उन्हें पानी में सेब का रस मिलाकर पीना चाहिए। जिन्हें अक्सर सरदर्द रहता हो उन्हें सेब पर काला नमक लगाकर 3 सप्ताह खाना चाहिए।
जिन्हें अक्सर सर्दी जुकाम रहता हो, उन्हें भोजन से पूर्व छिलके सहित सेब खाना चाहिए। सेब के रस में मिश्री मिलाकर पीने से पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। सेब का मुरब्बा 2 से 3 सप्ताह खाने से हृदय की दुर्बलता दूर हो जाती है। जिनकी याददाश्त कमजोर हो उन और स्नायु तंत्र दुर्बल हो, उन्हें सेब का नियमित इस्तेमाल करना चाहिए।
हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।